सो फाइनली गाइस दोस्तों, यहाँ पर जो है पीएम किसान सम्मान निधि योजना में न्यू registration स्टार्ट हो गया है। तो यहाँ पर आज मैं आपको न्यू registration की पूरी विधि यहाँ पे बताने वाला हूँ। साथ ही दोस्तों आपको बता दूँ कि न्यू registration आप सिर्फ सीएससी और जनसेवा केंद्र या ओएम टेक सेवा केंद्र से ही करा सकते हैं। आप खुद से वेबसाइट के पोर्टल के माध्यम से अगर आप करते हैं तो यहाँ पे आपको एरर इंटरफेस देखने को मिल सकता है, क्योंकि दोस्तों खुद से एप्लीकेशन जो है ये स्टार्ट नहीं किया गया है ऑनलाइन अप्लाई करने के लिए। अगर यहाँ पे आप डालते हैं आधार नंबर वगैरह तो आपका यहाँ पे इनवैलिड विथ captcha के साथ यहाँ पर आपका इंटरफेस शो हो सकता है। लेकिन दोस्तों आप अगर यहाँ तक अभी तक आपने जो है पीएम किसान सम्मान निधि योजना में जो है registration नहीं करवाया है तो इसके लिए आप अपने नज़दीकी जनसेवा केंद्र या फिर सीएससी सेंटर से जाकर के इसे आप करवा सकते हैं और आप जो है यहाँ पर आ, साल के छः हज़ार रुपये सरकार के माध्यम से पा सकते हैं। तो चलिए दोस्तों उसके पूरे प्रोसेस को देख लेते हैं। साथ ही दोस्तों वीडियो की डिस्क्रिप्शन लिस्ट में आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा, उसे सब्सक्राइब कर लें। साथ ही उस पर मैं डेली अपडेट करता रहता हूँ, तो वीडियो को आप, आपके कमेंट के जवाब भी देता रहता हूँ। सो उस चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन प्रेस कर लें ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो चलिए दोस्तों आपको सबसे पहले पोर्टल पर ले चलते हैं। फाइनली दोस्तों जैसे कि आप सबको पता है कि पीएम किसान सम्मान निधि योजना की जो Official website है P M Kisan dot G O V dot in, इस तरीके से आप इसका इंटरफेस देख पाते हैं यहाँ पर। और यहाँ पे दोस्तों आपको न्यू registration करके दिया गया है। पहले ये आम नागरिक भी यहाँ से registration कर पाते थे, लेकिन अब जो दोस्तों आप इस पर क्लिक करके अपना आधार नंबर वगैरह फिट करेंगे और एंटर करेंगे तो आपको इनवैलिड विद captcha करके नोटिफिकेशन आ जाता है, जिससे हमारा registration यहाँ पे अनकम्प्लीटेड हो जाता है, यानी कि हमारा फॉर्म ओपन ही नहीं होता है। तो देखिए दोस्तों यहीं पर ही आपको थ्री डॉट दिया गया है, यहाँ पे थ्री लाइनें दी गई हैं। इस पर क्लिक करेंगे तो आप नीचे आएंगे तो आपको देखिए सीएससी लॉगिन दिया गया है। चाहे आप यहाँ से सीएससी से, अगर आप सीएससी संचालक हैं तो यहाँ से लॉगिन कर लीजिए, वरना आप डायरेक्टली जो है अपने ही मोबाइल या फिर वेबसाइट पर दोस्तों आपको टाइप कर लेना है connect dot C S C dot G O V, यानी कि अपने सीएससी डैशबोर्ड को ओपन कर लेना है अपने यूजर आईडी और पासवर्ड को डाल करके। तो चलिए अपना डैशबोर्ड हम यहाँ पे ओपन कर लेते हैं। यहाँ पर दोस्तों हमने यूजर आईडी, पासवर्ड और ये captcha कोड फिलअप करके अब साइन इन पर क्लिक कर लेते हैं। सीएससी लॉगिन होती है दोस्तों आपका जो सीएससी यूजर डैशबोर्ड यहाँ पर होता है पीएम किसान सम्मान निधि योजना के पोर्टल पर, देखिए इस तरीके से आपको दिखाई देगा। इसमें सीएससी यूजर आपका भी इंटरफेस यहाँ पे दिखाई देगा। अब देखिए यहाँ पर दोस्तों आप तो फार्मर registration करने के लिए हम सबसे पहले फार्मर registration वाले ऑप्शन पर कर देंगे क्लिक। तो यहाँ पर देखिए इस तरीके से क्लिक करते ही दोस्तों हमारे सामने जो है फॉर्म पूरा का पूरा ओपन होकर के आ जाता है। अब यहाँ से देखिए आपका registration स्टार्ट हो जाता है। सबसे पहले दोस्तों आपको यहाँ से अपना स्टेट सिलेक्ट कर लेना है। तो स्टेट सिलेक्ट करने के लिए इस पर आपको क्लिक कर देना है दोस्तों। इस तरीके से स्टेट को आप इस तरीके से यहाँ से सिलेक्ट कर लेंगे। Then दोस्तों उसके बाद आपको अपना यहाँ से डिस्ट्रिक्ट सिलेक्ट कर लेना है, आपका जो डिस्ट्रिक्ट है। उसके बाद दोस्तों आपका जो सब डिस्ट्रिक्ट लगता है आपको अपना सब डिस्ट्रिक्ट भी यहाँ से सिलेक्ट जो है कर लेना है। सब डिस्ट्रिक्ट सिलेक्ट कर लेने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे सबसे पहले अपना ब्लॉक सिलेक्ट कर लेना है। तो आपका जो ब्लॉक है दोस्तों आप उसे सिलेक्ट कर लेंगे। सेम प्रोसेस के माध्यम से आप अपने एरिया का डिटेल यहाँ पे फिलअप करेंगे।
उसके बाद दोस्तों आप देखेंगे यहाँ पे आपका विलेज का आ जाता है नंबर, तो यहाँ पर आपको अपना विलेज जो है सिलेक्ट कर लेना होगा। जो आपके विलेज का नाम है उसे आपको यहाँ पर ढूंढ करके उसे भी सिलेक्ट कर लेना है। फाइनली दोस्तों यहाँ पर विलेज सिलेक्ट कर लेने के बाद और ऊपर जाएंगे तो यहाँ पे आपको फार्मर का नाम डालना है। फार्मर टाइप सबसे पहले सिलेक्ट कर लेना है। यहाँ पे आप जो है स्मॉल हैं या फिर अदर, तो यहाँ पे आपको जो है स्मॉल ही यानी कि एक से दो हेक्टेयर वाले को ही सिलेक्ट कर लेना है। यहाँ आधार आईडी यहाँ पे देखिए ऑटोमेटिक ही सिलेक्टेड है आधार कार्ड, तो आपको क्या करना है, सिलेक्ट टाइप आईडी में आपको आधार ही पूरी डिटेल देनी है। एक चीज़ आपको यहाँ पे और नोट कर लेनी है दोस्तों कि आप जितने भी यहाँ पर जो भी डिटेल डालेंगे वो आपके आधार कार्ड नेम से सारी जगहों पर मैच होना चाहिए। जैसे कि आपके आधार कार्ड में जो नाम है वही आपके बैंक पासबुक में भी होना चाहिए, साथ ही वही नाम आपके खेतौनी के कागज़ में भी होना चाहिए। क्योंकि दोस्तों ये तीन आपके जो है आ, सभी कागज़ों से वेरीफाई होता है आपका नाम, तब जाकर के आपका यहाँ पे सारे स्टेपों को फॉलो करते हुए आपके खाते में पीएम किसान सम्मान निधि योजना की जो पैसे भेजे जाते हैं। इसलिए ये ध्यान दें कि आपकी जो है नाम सेम मिलनी चाहिए इन तीन डॉक्यूमेंट से। सो, यहाँ पर दोस्तों आपने जो है सिलेक्ट आईडी टाइप में आधार ही ऑटोमेटिक ही सिलेक्टेड है, तो यहाँ पर आईएफएससी कोड डालना, आपके अपने बैंक अकाउंट का आईएफएससी कोड डालना है। जितने भी डिटेल आप भरेंगे दोस्तों सबसे पहले मिलान करके आप सही तरीके से भरेंगे। अगर एक भी चीज़ यहाँ पे मिस्टेक हो जाती है तो आपके इसके लिए काफ़ी दिक्कत जो है यहाँ पे उठानी पड़ सकती है। इसलिए जितनी भी जानकारी भरें सब सावधानी पूर्वक भरें। तो यहाँ पर आईएफएससी कोड डालना है, बैंक का नेम डालना है दोस्तों, बैंक का अकाउंट नंबर डालना है आपका। यहाँ पे अकाउंट नंबर देख कर ही ध्यानपूर्वक डालें। उसके बाद दोस्तों अपना आधार नंबर यहाँ पे डालें। आधार नंबर भी एकदम सटीक डालना होगा आपको, ताकि कोई भी यहाँ पे मिसमैच ना हो पाए। मोबाइल नंबर आपको यहाँ पे एक दे देना है, मोबाइल नंबर आप कोई भी यहाँ पर देख सकते हैं। आपका एड्रेस जो दोस्तों यहाँ पर जो है कुछ चीज़ें ऑटोमेटिक आ जाएंगी और अगर नहीं है तो आप उसे भी फिलअप कर सकते हैं। तो देखिए एड्रेस में यहाँ आएंगे, उसके बाद दोस्तों आप अपना पिन कोड डाल देंगे। आपके एरिया का पोस्ट ऑफिस का जो पिन कोड है आप या आप उसे यहाँ पर जो है फिल कर देंगे। उसके बाद आप यहाँ पे अपने फादर का नाम डाल देंगे। अब यहाँ पे फादर नेम डालने के बाद दोस्तों आपका आ जाता है land Registration I'd और यहाँ पे राशन कार्ड। तो यहाँ पे देखिए राशन कार्ड नंबर और land Registration I'd number, ये जो है दो चीज़ें यहाँ पर बढ़ाई गई हैं, क्योंकि यहाँ पर पिछले जो यहाँ पर ऑनलाइन अप्लाई हुए थे तो कुछ ऐसे व्यक्ति थे जो यहाँ पर ना इसके लायक होते हुए भी जो है पीएम किसान सम्मान निधि योजना का पैसा जो है प्राप्त किए हैं, उनसे जो है सरकार धन उगाही भी कर रही है। तो यहाँ पर ऐसा ना हो कि आप किसी गलत व्यक्ति का जो है डाटा अपलोड करके आप जो है यहाँ पर पैसे ऐड रहे हो। इस तरीके को देखते हुए जो है ये दो नए ऑप्शन जो है इसमें इनेबल किए गए हैं। तो यहाँ पर आपको ज़्यादा कन्फ्यूज होने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पर राशन कार्ड नंबर आपको डाल देना है। और land Registration I'd की अगर हम बात करें दोस्तों, जिस तरीके से हमारा एक आईडी होता है अपना आइडेंटिटी प्रूफ का, जैसे कि Aadhaar card, voter ID card, PAN card, तो उस पर देखेंगे आपको एक यूनिक नंबर दिया रहता है, तो सभी का अलग अलग होता है। इसी तरीके से आपके ज़मीन का जो एक आईडी नंबर हो आपका खितौनी है, यानी कि आपके खितौनी के ही कागज़ के हिसाब से ही उस पर जो खसरा नंबर दिया रहता है, खेतौनी नंबर दिया रहता है, वही आपका जो है land registration ID number है। अगर आपने किसी से ज़मीन खरीदी है, registration करवाया है, तो आपका जो है रजिस्ट्रार पर भी जो देखने को मिल जाएगा, जो आपका जो है यहाँ पर नंबर रहेगा उसे भी आप यहाँ पे डाल सकते हैं और अपना यहाँ पर खाता संख्या भी, खसरा नंबर भी आप उसे डाल सकते हैं, क्योंकि आपकी ज़मीन की पहचान तो आपके खसरे के ही हिसाब से होगी। जब आप किसी कंप्यूटर शॉप की दुकान पर जाएंगे तो आप अपने खसरा नंबर बता करके ही आप अपनी खेतौनी की नकल निकलवा सकते हैं। तो सिर्फ आपको अपने Land Registration I'd को ही बताना है, वही है, आपको यहाँ पे ज़्यादा कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपको ज़्यादा डाउट किसी चीज़ का लगता है तो आप अपने जो है लेखपाल से इसके बारे में पूछताछ कर सकते हैं या फिर ग्राम प्रधान से भी पूछ सकते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों अब आपको अपना डेट ऑफ बर्थ डाल देना है जो आपके आधार कार्ड पर दिया गया है। डेट ऑफ बर्थ आपके तीनों जगहों पर मैच होनी चाहिए, जैसे कि पासबुक पर और साथ ही दोस्तों यहाँ पर आपके लैंड रिकॉर्ड के कागजात पर भी। उसके बाद दोस्तों ये डिटेल डालने के बाद दोस्तों आपको सबमिट फॉर आधार ऑथेंटिकेट करना होगा। तो यहाँ पे ऑथेंटिकेट वाले बटन पे जैसे आप क्लिक करेंगे तो जितनी भी जानकारी आपने भरी हो आपके आधार कार्ड से मैच होती है या नहीं मैच होती है, ये चीज़ ऑथेंटिकेट करते ही यहाँ पर आपका शो हो जाएगा। तो अगर यहाँ पे सारी डिटेल मैच होती है तो यहाँ पर ऑथेंटिकेट हो जाएगा और यहाँ पे ग्रीन टिक लग जाएगा। तो दोस्तों अब देखिए यहाँ पे नीचे आपका क्या गया है, ऑनरशिप लैंड होल्डिंग का डिटेल यहाँ पे आपको डालना है, यानी कि आपके कागजात पर आप सिंगल ही हैं या फिर जॉइंट है, यानी उस पर कई लोगों का नाम है। अगर आप सिंगल है तो दोस्तों आप सिंगल पे रहने दें, अगर उसमें कई लोगों का नाम है तो आप जॉइंट वाले पर क्लिक कर लें। तो अगर सिंगल है तो दोस्तों आप सिंगल पे रहने दें। उसके बाद ऐड पर आपको कर देना है क्लिक। तो जैसे ही आप ऐड पर क्लिक कर देंगे दोस्तों नया इंटरफेस आ जाएगा। अपने सारे ज़मीन को आपको यहाँ पे जितने भी जगहों पर है उसे ऐड करने के लिए देखिए यहाँ पर ऑप्शन आ गया है। सबसे पहले आपको खाता नंबर, उसके बाद खसरा नंबर, एरिया आपको यहाँ पे डाल देना है इन हेक्टेयर में। तो आप देखेंगे अपने खेतों के कागज़ में जितने भी हेक्टेयर वहाँ पे दिए गए हैं उसे आप डाल देंगे। अगर आपका जो है जम, आ, खेत जो है एक जगह, दो जगह या फिर तीन जगह पर है तो तीनों लैंड की डिटेल आपको यहाँ पे ऐड करते हुए उसे भर देना। जैसे आप ऐड बटन पर क्लिक करेंगे सेम प्रोसेस से आ जाएगा, उसे आप भर देंगे। अब क्या करना है दोस्तों, यहाँ पर आपको ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पर अपलोड करनी होंगी। तो यहाँ पे देखिए अपलोडिंग सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट, तो यहाँ पे सबसे पहले आपको लैंड डिटेल यानी कि अपने का खेतों के कागज़ को अपलोड कर देनी है, आधार की फोटो कॉपी अपलोड करनी है, आप बैंक पासबुक की फोटो कॉपी अपलोड करनी है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे देखिए डिक्लेरेशन का फॉर्म दिया गया है, आप इसे चाहे तो यहाँ पर क्लिक करके इसे रीड भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए लिखा गया है please read self declaration form, तो यहाँ पे सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म दिया गया है, इस पर आप क्लिक करेंगे तो देखिए सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म ओपन हो जाएगा इस तरीके से। तो इसे आप जो है रीड कर लेंगे दोस्तों। रीड कर लेने के बाद ही आप यहाँ पर जो है सेव बटन पर क्लिक करेंगे। तो दोस्तों सेव बटन पर जैसे आप क्लिक करेंगे यहाँ पे आपका अगर सब कुछ सही रहा तो सक्सेसफुली registration हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे मालूम होगा कि सीएससी से अगर आप कर रहे हैं तो registration करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे मेक पेमेंट वाले ऑप्शन पर आना होगा और यहाँ पे एक आपको पाँच रुपये का पेमेंट करना होता है। तो आपको मेक पेमेंट वाले बटन पर क्लिक कर देना होगा। उसके बाद दोस्तों मेक पेमेंट वाले ऑप्शन पर जैसे आप क्लिक कर देंगे तो यहाँ पे दोस्तों आपको जो है आधार नंबर यानी कि बेनिफिशियरी का जो आपने अप्लाई किया है उसका आधार नंबर यहाँ पे डालेंगे। उसके बाद ये captcha कोड आपको यहाँ पे डाल करके सर्च बटन पर क्लिक कर देंगे। जैसे आप सर्च बटन पर क्लिक करेंगे नीचे डिटेल आ जाएगी और यहाँ पे आपको मेक पेमेंट का बटन दिया रहेगा, तो इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे दोस्तों तो आपके सामने पेमेंट गेटवे का ऑप्शन आ जाएगा। इसमें आपको जो है सीएससी का जो है यहाँ पर यूजर आईडी नंबर दिया रहेगा और अपना पासवर्ड डाल करके वैलिडेट करके यहाँ पे पाँच रुपये का पेमेंट करना होता है। तो इसमें देख सकते हैं दोस्तों सरकार के माध्यम से आपको सेल्फ अमाउंट मिलेगा पंद्रह रुपये और यहाँ पे जो आपके वॉलेट से अमाउंट कटेगा वो है पाँच रुपये चौंतीस पैसे। तो इस तरीके से दोस्तों यहाँ से जब तक आप ये पेमेंट नहीं करेंगे आपका जो है फाइनल सबमिट नहीं माना जाता है। उसके बाद आप इसे प्रिंट आउट निकलवा करके आप अपने कस्टमर को दे सकते हैं। और यहाँ पर इसका स्टेटस चेक करने के लिए आपको पुनः ही Official website पर जाकर के बेनिफिशियरी स्टेटस में जा करके आप जो है अपने मोबाइल नंबर आधार कार्ड के थ्रू चेक कर सकते हैं। आपका डिटेल अगर यहाँ पे सब कुछ सही पाया गया तो आपके खाते में जो है दोस्तों यहाँ पर छः हज़ार रुपये की किस्त सालाना आना स्टार्ट हो जाएगी। आशा करूँ दोस्तों आपको वीडियो के माध्यम से काफ़ी कुछ सीखने को मिला होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक एंड शेयर करना ना भूलें। साथ ही टेलीग्राम चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें अपने हर एक सवालों के जवाब पाने के लिए।